हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम एक क्वेश्चन देखते हैं जो MSc fourth sem organic synthesis के 2017 के एग्जाम में आया हुआ है। ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है, how will you bring about the following conversion, acid chloride to aldehyde and second cyanide to aldehyde. इसमें क्वेश्चन में यह है कि हम एसिड क्लोराइड से Aldehyde कैसे फॉर्म करेंगे। तो देखिए, एसिड क्लोराइड से Aldehyde फॉर्म करने के लिए हमें Rosenmund रिडक्शन करना होगा। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है Rosenmund रिएक्शन का, वो होता है कैटलिस्ट, वो होता है लिंडार कैटलिस्ट। ये आपने इलेवेंथ क्लास में एल्केन्स में पढ़ा होगा, लिंडार कैटलिस्ट। ये क्या होता है, platinum B S O four, P D और P A S O four. इसको हम क्या करते हैं, पॉइजन, पॉइजन प्लेटिनम भी कहते हैं। अगर पॉइजन प्लेटिनम लिया है तो बेसिकली होने वाला है हाइड्रोजिनेशन, और पॉइजन प्लेटिनम यहाँ पर पार्शियल हाइड्रोजनेशन करता है, पार्शियल हाइड्रोजनेशन, फुल हाइड्रोजनेशन नहीं करता। Rosenmund रिएक्शन में क्या होता है कि आपको हाइड्रोजन एडिशन करना होता है और क्लोरीन को हटाना होता है। तो देखिए, हमें एसिड क्लोराइड से Aldehyde बनाना है। The Rosenmund reduction is a hydrogenation process in which an acid chloride is selectively reduced to aldehyde. हमने एसिड क्लोराइड लिया और कैटलिस्ट लिया लिंडार कैटलिस्ट, जो मैंने आपको बताया अभी प्लेटिनम और पी एस ओ फोर होगा। और मैंने बताया आपको हाइड्रोजनेशन होगा जब भी प्लेटिनम की बात आती है तो क्या होगा, जब आप हाइड्रोजन का एडिशन करवाएंगे तो क्या होगा, क्लोरीन आपको रिप्लेस करना होगा। यहाँ से क्लोरीन हटकर क्या आ गया, हाइड्रोजन। तो ये एसिड क्लोराइड Aldehyde में कन्वर्ट हो गया। The reaction a hydrogenolysis is catalyzed by platinum on barium sulfate, जिसको हम लिंडार कैटलिस्ट कहते हैं, which is sometime called the Rosenmund catalyst. तो Rosenmund रिएक्शन में यही होता है, लिंडार कैटलिस्ट कहते हैं, उसके प्रेजेंस में आपको जो एसिड क्लोराइड है वो Aldehyde कीटोन में चेंज हो जाता है। तो फर्स्ट टॉपिक तो हमारा हो गया। सेकंड में पूछा है Cyanide टू Aldehyde, कि आप Cyanide से Aldehyde कैसे बनाएंगे। Cyanide से Aldehyde बनाने के लिए आपको एक रिजेंट का यूज करना पड़ता है और उस रिजेंट का नाम है DIBAL H. DIBAL H एक ऐसा रिजेंट है जिससे आप किसी भी एसिड या उसके डेरिवेटिव को, इनफैक्ट आरसीएन नाइट्राइल जो है उसको भी आप Aldehyde में कन्वर्ट कर सकते हैं और वो Aldehyde पर ही स्टॉप हो जाती है रिएक्शन, Aldehyde से आगे रिडक्शन नहीं होगा। तो देखिए, सबसे पहले हम चेक करते हैं कि जो DIBAL H हमारा रिजेंट है वो किस किस चीज़ को रिड्यूस करता है। DIBAL H के थ्रू होने वाली, DIBAL H जो है उसके थ्रू वो Aldehyde देती है, तो कौन कौन से कंपाउंड ऐसे। सबसे पहले तो हम सबस्ट्रेट देखते हैं जो DIBAL H के थ्रू Aldehyde में कन्वर्ट होते हैं। देखिए, अगर आपने नाइट्राइल लिया है या कार्बोक्सिलिक एसिड लिया है, एसिड क्लोराइड लिया है, एस्टर लिया है और आपने उन सब सबस्ट्रेट की रिएक्शन एक कैटलिस्ट जो रिजेंट आपका DIBAL H उसकी प्रेजेंस में करवाई है तो डेफिनेटली वे Aldehyde में ही कन्वर्ट होगी। ये सब रिड्यूस होकर Aldehyde ही देगी DIBAL H की प्रेजेंस में। और अब हमसे क्वेश्चन पूछा है Cyanide टू Aldehyde कि हम Cyanide को Aldehyde में कैसे चेंज करें। तो DIBAL H reagent is use to convert cyanide to aldehyde और कीटोन। हम DIBAL H reagent का यूज करेंगे तो Cyanide किसमें चेंज हो जाएगा, Aldehyde में। In this reaction DIBAL H act as a reducing agent.
अब बात करते हैं DIBAL एच की फुल फॉर्म होती क्या है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है di isobutyl aluminium hydride. It's a reducing agent. It can reduce ester, carboxylic acid, amide, nitrile and the carbonyl group such as ketone और Aldehyde. ये किस किस चीज़ को रिड्यूस करता है? Ester, carboxylic acid, amide, nitrile, carbonyl group को कीटोन और Aldehyde में रिड्यूस कर देता है। It more, it react more efficient with electron rich compound than electron poor compound. तो DIBAL एच बहुत अच्छा रिजेंट है। ये किसी भी एस्टर, कार्बोक्सिलिक एसिड, अमाइड कुछ भी लिया है उसकी प्रेजेंस में, अगर DIBAL एच की प्रेजेंस में लिया तो Aldehyde में कन्वर्ट कर देगा। अब देखते हैं DIBAL एच जो है इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है। देखिए इसकी स्ट्रक्चर ऐसी होती है, डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड। तो हमारे दोनों क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। अगर आपको उनकी पीडीएफ चाहिए तो मैंने पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। Thank you so much.